दोस्तों नमस्कार। रिसेंटली मुझे एक खबर न्यूज़पेपर में पढ़ने को मिली कि Income Tax डिपार्टमेंट ने अपने प्रिस्क्राइब्ड अथॉरिटीज को Income Tax लॉ के अनुरूप जो करदाताओं पर ब्याज ड्यू होता है उसे Waive करने की पावर दी। तो एक क्वेश्चन उठता है कि ऐसे कौन-कौन से सेक्शंस हैं जिनमें Income Tax Act में असेसी के ऊपर ब्याज लगाया जाता है, उनमें से कौन से ब्याज का वेवर या छूट संभव है अथवा किसकी छूट संभव नहीं है, और ये जो रीसेंट न्यूज आई है वो किस संदर्भ में आई है। तो इन्हीं सारे प्रश्नों का उत्तर लेकर के दोस्तों इस टाइटल के साथ क्या आयकर पर दिए ब्याज से छूट संभव है, मैं सी Anoop Bhatia आपके समक्ष हाजिर हूँ। सबसे पहले दोस्तों शुरुआत करना चाहूँगा types of interest which are levied under the income tax law, यानी Income Tax Act 1961 के अंतर्गत प्रेजेंटली भारतवर्ष में कौन-कौन से सेक्शंस में ब्याज लगाया जाता है या उसका बेस क्या होता है। सबसे पहला ब्याज होता है section 234 A of income tax act 1961। ये तब लागू होता है जब कोई करदाता बिलेटेड रिटर्न भरे यानी टाइमली अपनी रिटर्न न भरे तो। दूसरा ब्याज का सेक्शन है section 234 B of income tax act 1961। ये तब लगता है जब आप अपनी असेस टैक्स लायबिलिटी के 90% से कम एडवांस टैक्स पे करते हैं, तो आप पर 1 अप्रैल असेसमेंट ईयर से 1% पर मंथ का इंटरेस्ट का मीटर चालू होता है। ये सेक्शन 234 बी का इंटरेस्ट है। एक इंटरेस्ट होता है दोस्तों section 234 C of income tax act में, जो लागू होता है जब आपकी एडवांस टैक्स की लायबिलिटी डेफर होती है, यानी आपको एडवांस टैक्स 4 किस्तों में जमा कराना होता है, परंतु उन 4 किस्तों में प्रिस्क्राइब परसेंटेज जब आप जमा नहीं कराते तो आपको section 234 C of income tax law में ब्याज देना होता है। इसी प्रकार दोस्तों एक ब्याज का सेक्शन है 234 डी, जो ये व्यवस्था करता है यदि आपको रिफंड ज्यादा मिल गया हो तो आप वो रिफंड भारत सरकार को लौटाएँगे, परंतु उस लौटाने के केस में आपको आधा परसेंट पर मंथ की रेट से इंटरेस्ट देना होता है। तो 234 एबीसी में 1% की इंटरेस्ट रेट है, 234 डी में आधा परसेंट की इंटरेस्ट रेट है। और आज जो मेरा फोकस है वो होगा section 220 of income tax act पर, क्योंकि जो आपने न्यूज़पेपर की रीसेंट रीडिंग्स करी हैं वो section 220 of income tax act से जुड़े इंटरेस्ट की व्यवस्था करती है। ये section 220 of income tax act क्या व्यवस्था करता है इस पर मैं डिटेल चर्चा करूँगा, परंतु यहाँ ब्रीफली आपके समक्ष ये बात रखता हूँ। यदि आप पर Income Tax लॉ में कोई डिमांड बनाई गई, यानी कोई पर्टिकुलर असेसमेंट हुआ और उस असेसमेंट से आपके अगेंस्ट में कोई Income Tax डिमांड खड़ी है और आप विद इन 30 डेज उस डिमांड का पेमेंट नहीं करते तो Income Tax लॉ आपको असेसी इन डिफॉल्ट मानता है और ऐसी असेसी इन डिफॉल्ट की अवधि में आपको 1% पर मंथ का ब्याज देना होता है। तो रीसेंट CBDT सर्कुलर दोस्तों इसी सेक्शन 220 के अंतर्गत दिए जाने वाले ब्याज के वेवर से संबंधित है, यानी जो रीसेंट सर्कुलर आया है उसमें कहीं पर भी सेक्शन 234 ए बी सी डी में दिए जाने वाले इंटरेस्ट के वेवर की कोई चर्चा नहीं की गई। दोस्तों, यहाँ कॉन्सेप्चुअली समझने की कोशिश करते हैं कि पहली बात ये सेक्शन 220 का इंटरेस्ट होता क्या है, कैसे लागू होता है और इसको लगाने के केस में क्योंकि मुझे वेवर को समझना है तो वेवर की पावर किसकी है वहाँ तक भी हमें पहुँचना है। तो सेक्शन 220 का टाइटल है दोस्तों when tax payable and assessee deemed in default. Assessee deemed in default यानी असेसी को गलती पर माना गया है। Section 220 subsection 1 of income tax act says any amount otherwise than by way of advance tax specified as payable in a notice of demand under section 156 shall be paid within 30 days of the service of notice at the place and to the person mentioned in the notice. ये बड़ी इंपॉर्टेंट व्यवस्था सेक्शन 220 में की गई है और इसको आप सरल तरीके से ऐसे समझें, यदि किसी व्यक्ति पर एक असेसमेंट ऑर्डर होता है, यूजुअली असेसमेंट ऑर्डर से ही 156 की डिमांड निकल करके आती है, तो सेक्शन 156 में Income Tax डिपार्टमेंट उस करदाता पे एक डिमांड नोटिस देता है और असेसी के लिए रिक्वायर्ड है कि वो संबंधित डिमांड का within 30 days payment income tax department को कर दे। अब यदि वो विद इन 30 डेज पेमेंट नहीं करता तो subsection 2 of income tax law कहता है if the amount specified in any notice of demand under section 156 is not paid within the prescribed time limit under subsection 1, यानी 30 दिन में जहाँ भुगतान नहीं किया गया हो, assessee shall be liable to pay। बहुत important terminology, assessee shall be liable to pay, यानी इंटरेस्ट उसके ऊपर लागू होगा ही होगा। Assessee shall be liable to pay simple interest at the rate 1% for every month or part of month comprised in the period commencing from the date immediately following the end of the period mentioned in subsection 1 and ending with the day on which the amount is paid. यानी 30 दिन की एक्सपायरी के बाद 31वें दिन से आपको 1% पर मंथ की रेट पर ब्याज देना होगा जो डिमांड आपकी आउटस्टैंडिंग रह जाती है उसके संदर्भ में। तो अब यहाँ अगर मैं ऐसा कहूँ कि 1 जनवरी 2024 को किसी करदाता के ऊपर 5 लाख की डिमांड Income Tax डिपार्टमेंट ने डिसाइड करी, जिसमें टैक्स भी हो सकता है, 234 एबीसी का इंटरेस्ट भी हो सकता है, और असेसी ने 1 जनवरी का ये पर्टिकुलर डिमांड नोटिस उसको सर्व हुआ, 30 दिन उसके पास थे से 31 जनवरी 2024 तक करदाता को वो पेमेंट करना था 5 लाख का, जिसमें टैक्स इंटरेस्ट दोनों शामिल थे, परंतु करदाता 31 जनवरी तक वो पेमेंट नहीं कर पाता। तो ऐसी परिस्थिति में 1 फरवरी ऑनवर्ड, 1 फरवरी 2024 ऑनवर्ड पर मंथ 1% की रेट से, यानी 5 लाख पर मेरी कैलकुलेशन बैठेगी 5,000 रुपए प्रति माह। अब सपोज असेसी ने 6 महीने ले लिए उस डिमांड को बियॉन्ड 31 जनवरी पे करने में तो छह महीने का तीस हजार का ब्याज और देना पड़ेगा। बहुत से लोग भूल जाते हैं कि जब वो किसी इनकम टैक्स डिमांड का पेमेंट नहीं करते या उन्हें ऐसा ध्यान ही नहीं होता कि इनकम टैक्स लॉ ये व्यवस्था भी करता है कि अगर उन पर कोई डिमांड ड्यू है और वो ऐसी डिमांड का भुगतान नहीं कर रहे हैं तो उनके ऊपर सेक्शन 220 सबसेक्शन 2 का मीटर चालू रहता है। अब इसका अपील की प्रोसीडिंग्स के साथ क्या लेना देना है उस पर एक चर्चा मैं आगे आपके समक्ष रखूँगा। दोस्तों, यहाँ बात करते हैं कि यदि सेक्शन 220 सबसेक्शन 2 में करदाता द्वारा कोई ब्याज देय है तो क्या इसके वेवर की स्पष्ट व्यवस्था सेक्शन 220 में की गई है अथवा नहीं। तो मैं आपका ध्यान आकृष्ट करता हूँ section 220 subsection 2A of income tax act पर, जो ये कहता है notwithstanding anything contained in subsection 2। अभी ध्यान दीजिएगा, सबसेक्शन 2 हमने पढ़ा था जिसने कहा था 30 दिन के बाद में 1% का ब्याज का मीटर चालू है, और सबसेक्शन 2 ए कह रहा है कि notwithstanding anything contained in subsection 2, यानी आपके फायदे की बात है, द प्रिंसिपल चीफ कमिश्नर और चीफ कमिश्नर, प्रिंसिपल कमिश्नर और कमिश्नर मे Reduce और waive the amount of interest paid और payable. देखिए दोनों पावर हैं, यहाँ Reduce की भी पावर है, Waive की भी पावर है, यानी पूर्णतः आपका ब्याज खत्म कर दे या आंशिक रूप से आपका ब्याज खत्म करे। Payable by an assessee under this subsection if he is satisfied. अब आगे जो तीन शर्तें आपके समक्ष रख रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब भी आप इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से सेक्शन 220 सबसेक्शन 2 का इंटरेस्ट का वेवर मांग रहे हैं तो आपको ये तीन शर्तें पूरी करनी होंगी। पहला, payment of such amount has caused और would cause genuine hardship to the assessee, यानी अगर आप वो भुगतान कर देते हैं तो आपको जेन्युइन हार्डशिप हो जाएगी। अब जेन्युइन हार्डशिप किसको कहते हैं? सपोज कोई व्यक्ति के पास में फाइनेंस के सोर्सेज बिल्कुल नहीं है, उसका व्यापार समाप्त हो चुका है प्राय, उसके ऊपर लेनदारियाँ खड़ी हैं, ऐसे में फिर भी वो टैक्स लायबिलिटी देने को तैयार है, पर वो चाहता है कि मेरे ब्याज से मेरे को फ्री कर दिया जाए, तो हो सकता है ये वन ऑफ सच सर्कमस्टांस हो जहाँ आपका 220 सबसेक्शन 2 का 1% की रेट से जो आज तक का ब्याज ड्यू है वो वेव किया जाए या Reduce किया जाए। Default in the payment of amount on which interest has been or was payable under said subsection was due to circumstances beyond control of assessee. कोई करदाता ये कह सकता है कि साहब मेरा जो पर्टिकुलर बैंक अकाउंट था वो जीएसटी डिपार्टमेंट ने ऑलरेडी अटैच कर रखा था या किसी और बैंकर ने अटैच कर रखा था किसी स्पेसिफिक रीजन में, तो मैं कहाँ से पेमेंट करना चाहता करना चाहता तो भी मेरे पास में भुगतान करने के लिए स्रोत नहीं बन पा रहे थे। The third part, third point, the assessee has cooperated in an inquiry relating to the assessment or any proceeding for recovery of any amount due from him. तो तीसरी शर्त बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपने आपके अगेंस्ट में जो इनकम टैक्स इंक्वायरी रही उसमें फुली कोऑपरेट किया। तो ये फैक्चुअल मैट्रिक्स है, आपको ये तीनों शर्तें पूरी करनी है। यदि आप ये तीनों शर्तें पूरी करते हैं तो प्रिस्क्राइब्ड अथॉरिटी को पावर होगी कि वो आपका इंटरेस्ट Reduce कर दे या Waive कर दे। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट व्यवस्था यहाँ से आती दिख रही है।
दोस्तों, बात करता हूं कि रीसेंट जो न्यूज़पेपर क्लिपिंग्स आपने पढ़ी वो कहां से थी, वो एमिनेट हो रही हैं CBDT सर्कुलर नंबर पंद्रह बटे दो हजार चौबीस dated fourth of November twenty twenty four, जिसमें CBDT ने स्पष्ट कहा, in accordance with powers vested with the income tax authorities specified in section 220 subsection 2 of the Act, जिसकी अध्ययन अभी हमने किया, in respect of reduction or waiver of interest paid or payable under section 220 subsection 2 of Act, CBDT for the purpose of proper administration of Act hereby specified the following monetary limits as under. तो इस सर्कुलर से क्या हुआ दोस्तों, CBDT ने कुछ लिमिट्स तय कर दी अथॉरिटीज के लिए कि इतने तक का ब्याज अगर ड्यू है तो आप वेव कर सकते हैं, इसके beyond certain other authority will waive. तो एक इंपॉर्टेंट व्यवस्था ध्यान ये रखनी है, दो बातें यहां करता हूं कि एक, ये जो रिडक्शन है या ये जो वेवर है ये payable अमाउंट के संदर्भ में भी हो सकता है, और अगर असेसी ने ऑलरेडी पे कर दिया तो भी रिडक्शन किया जा सकता है, यानी आपने पे कर दिया इंटरेस्ट तो रिफंड भी आ सकता है यदि आपको एक वेवर 220 सबसेक्शन 2A में मिल जाए। दूसरी बात ये कि आपको ये समझना होगा कि मुझे अपने इंटरेस्ट वेवर की एप्लीकेशन, अब बहुत इंपॉर्टेंटली बोल रहा हूं, आपका टैक्स का वेवर नहीं होगा और इंटरेस्ट का वेवर भी होगा तो कौन सा इंटरेस्ट, सेक्शन 220 सबसेक्शन 2 के इंटरेस्ट की वेवर की बात कर रहा हूं, बाकी इंटरेस्ट के वेवर का मैं यहां कोई चर्चा नहीं कर रहा। तो सेक्शन 220 सबसेक्शन 2 का जो इंटरेस्ट है उसका वेवर पार्शियली या फुली करने की जो पावर दी है CBDT ने प्रिस्क्राइब्ड अथॉरिटी को दी है। तो आपको ये समझना है क्योंकि प्रिस्क्राइब्ड अथॉरिटी कौन है जिसके समक्ष हमें वो एप्लीकेशन लगानी होगी। यहां दोस्तों अथॉरिटी और उसकी वेवर की लिमिट क्या है, ये बात एक टेबल के फॉर्मेट में आपके समक्ष रखता हूं कि मैंने इनकम टैक्स अथॉरिटी और monetary limit for reduction of और वेवर ऑफ इंटरेस्ट लिखा यहां पर terminology. Principal commissioner of income tax और कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स की पावर है 50 लाख रुपए तक का ब्याज यदि आप पर ड्यू है असेसी इन डिफॉल्ट होने का तो वो वेव कर सकते हैं। इसके बाद में chief commissioner of income tax या director general of income tax की पावर होगी कि वो 50 लाख से लेकर के 1.5 करोड़ यानी 50 लाख से ऊपर और 1.5 करोड़ तक के ब्याज की राशि यदि आप पर ड्यू है असेसी इन डिफॉल्ट होने का तो वो उसे वेव कर सके, रिड्यूस कर सके। और यदि अमाउंट 1.5 करोड़ से भी ऊपर है आप पर ब्याज की तो फिर वेवर अथवा रिडक्शन की पावर रहेगी principal chief commissioner of income tax. इससे आपको ये पता चलेगा कि ओके मुझे मेरी एप्लीकेशन किस सक्षम अधिकारी के समक्ष लगानी है फॉर वेवर और reduction of interest for being assessee in default.
दोस्तों, इस अगली स्लाइड में बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। Whether there is any time limit specified for the authority to determine fate of the application. कि हमने मान लीजिए सीआईटी को, चीफ कमिश्नर को, प्रिंसिपल चीफ कमिश्नर को एक एप्लीकेशन लगाई कि साहब मेरा ये particular interest under section 220 sub section 2 waive कर दिया जाए या Reduce कर दिया जाए, तो क्या इसकी कोई टाइम लिमिट भी उन्हें एडहेयर टू करनी होगी? तो as per section 220 sub section 2A there are certain provisos which say one, the order accepting और rejecting application of the assessee either in full or in part shall be passed within a period of 12 months from the end of the month in which application is received. यानी आपको जो एप्लीकेशन आप करेंगे उस मंथ के एंड से 12 महीने में सीआईटी अथवा उनसे हायर अथॉरिटी जो भी कॉम्पिटेंट हो वो आपकी एप्लीकेशन को या तो एक्सेप्ट करेंगे या रिजेक्ट करेंगे, यानी उन्हें ऑर्डर करना ही होगा। दूसरी बात, no order rejecting the application either in full or in part shall be passed unless the assessee has been given an opportunity of being heard. तो जब भी आपका कोई पर्टिकुलर एप्लीकेशन डिपार्टमेंट रिजेक्ट करेगा सीआईटी, तो उससे पहले अगर वो ऐसा मानस बनाते हैं तो उससे पहले आपको सुनवाई का मौका देंगे कि आप अपना पक्ष रख सकें कि क्यों आपकी राय में यहाँ वेवर बनता है, रिडक्शन बनता है, ताकि एक प्रॉपर डिस्कशन होकर के असेसी को, क्योंकि ये नेचुरल जस्टिस का सिद्धांत है कि आप किसी के विरुद्ध निर्णय से ले, लेने से पहले उसे एक सुनवाई का मौका अवश्य दें। तो ये एक पॉइंट लॉ में और लिखा है जिसको मैंने यहाँ आपके समक्ष रखा। बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर रख रहा हूँ, what if prescribed authority does not grant a waiver? कि अगर आपने सीआईटी, पीसीआईटी या कमिश्नर या चीफ कमिश्नर या प्रिंसिपल चीफ कमिश्नर के समक्ष एप्लीकेशन करी और उन्होंने वेवर दिया ही नहीं, ना Reduce किया ना वेवर किया, तो ऐसी परिस्थिति में क्या आप अपीलेट प्रोसीजर का सहारा ले सकते हैं? तो मेरा प्राइमा फेसाई आंसर है सर, ये मर्सी है, यानी 220 सबसेक्शन 2A में जो कंपिटेंट अथॉरिटी को पावर दी गई वो मर्सी की पावर है। अगर वो अपने अधिकार का इस्तेमाल नहीं करते तो ऐसी परिस्थिति में आप अपील तो नहीं फाइल कर सकते, परंतु मेरी राय में उस परिस्थिति में आप, अगर आपको लगता है आपका केस फिट केस था परंतु उसे गलत रिजेक्ट किया गया, आपकी एप्लीकेशन को गलत रिजेक्ट किया, तो आप रिट पिटीशन फाइल कर सकते हैं बिफोर जुरिस्डिक्शन हाई कोर्ट, जो एक इंपॉर्टेंट रेमेडी है। एक दूसरी बात जो मैंने यहाँ स्पेसिफिकली ऑफिशियली लिखी नहीं पर उस पर आपसे चर्चा जरूर करना चाहूँगा कि देखिए होता क्या है दोस्तों, हम लोग किसी भी Income Tax डिपार्टमेंट से जब असंतुष्ट होते हैं तो सीआईटी अपील में अपील फाइल करते हैं, क्योंकि वो फर्स्ट स्टेज ऑफ अपील है Income Tax लॉ।
अपील करने का भी टाइम थर्टी डेज है, तो हम अपील करके बैठ जाते हैं बहुत बार इस प्रिजम्पशन में कि ठीक है हमने अपील कर दी है, अब जब अपील में सुनवाई होगी तब देखेंगे। लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि इस दौरान हम असेसी इन डिफॉल्ट बने हुए हैं और एक परसेंट ब्याज का मीटर चालू है। तो ऐसी परिस्थिति में दोस्तों जब आपका एक परसेंट का ब्याज का मीटर चालू है और अपील की हियरिंग नहीं आ रही, उसमें टाइम लग रहा है, तो आपको सतर्क रहना होगा कि कल अगर वो अपील आप हार गए तो आप पर ये एक परसेंट ब्याज का मीटर चालू है। तो कुछ लोग मुझसे ऐसा भी क्वेश्चन पूछते हैं कि अनूप जी मान लीजिए मैं टैक्स पूरा जमा करा दूँ और अपील कर लूँ और बाद में अगर मेरे को फेवर मिले अपील में तो क्या मुझे रिफंड हो जाएगा? बिल्कुल दोस्तों रिफंड हो जाएगा। ये भी एक तरीका हो सकता है 220 सबसेक्शन 2 का ब्याज बचाने का। तो ये बात समझना बहुत जरूरी है। तो डिस्प्यूटेड टैक्स लायबिलिटी के केस में जहाँ हम अपील में हैं वहाँ हमारे पर 220 का ब्याज कंटिन्यूअस नेचर का लगता रहता है और जिसका अल्टीमेट लगना अथवा नहीं लगना डिपेंड करेगा कि मेरी अपील में डिसीजन क्या आया। और मान लीजिए डिसीजन मेरे अगेंस्ट आया तो क्या मैं उस दिन एप्लीकेशन नहीं कर सकता? इस तरह की मेरा तो मानना है किया जा सकता है ऐसा एप्लीकेशन बाद में भी। तो दोस्तों अंत में ये कहना चाहूँगा कि ऐसा नहीं है कि ये जो वेवर की पावर है ये कोई नई प्रकट हुई है, ये पहले से सेक्शन 220 सबसेक्शन 2A में अथॉरिटीज को दी गई है। हाँ, यहाँ पर जो मॉनेटरी लिमिट है वो भारत सरकार चेंज करती रहती है। तो जो रीसेंट सर्कुलर मैंने आपके समक्ष रखा पंद्रह बटे दो हजार चौबीस, उसने लिमिट्स को तय किया है, यानी पावर पहले भी थी, पावर अब भी है और पावर आगे भी रहेगी जब तक हटा ना दी जाए। तो पावर्स के लिए ये सर्कुलर केवल मॉनेटरी व्यवस्था करता है, पावर्स लॉ में ऑलरेडी पहले से प्रोवाइडेड थी। परंतु हाँ, अंत भला तो सब भला, यानी अगर आप एक रिक्वेस्ट इस सर्कुलर के रेफरेंस से लगाएँ और आपको एक साई ऑफ रिलीफ मिले तो मैं मानता हूँ दोस्तों डूबते को तिनके का सहारा होता है। तो अगर कहीं आप इंटरेस्ट का वेवर ले आए सेक्शन 220 सबसेक्शन 2 के वेवर में, तो वो आपके लिए एक अच्छी रिलीफ Income Tax डिपार्टमेंट से ली गई मानी जा सकती है। तो आज के लिए दोस्तों अपनी इस चर्चा को यहीं विराम देता हूं। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।